आपको पता है त्रिफला होता क्या है और कैसे इसको इसको इस्तमाल किया जाता है इसके तो बहुत सारे आपको चीजे मिल जाएंगे की त्रिफला ये त्रिफला वो आईए हम कुछ और इसके गुण जान लेते हैं कुछ ऐसे महत्तपुन लाप जानते हैं त्रिफला के बारे यह त्रिफला के कुछ महत्पुन लाग सबसे पहला तो है पाचन को सुधारने में त्रिफला बहुत जादा मदद करता है और कप्स को दूर रखने में भी बहुत मदद करता है दूसरा है विशाणू नाशक पतब यह आपकी बॉड़ी को डी टॉक्सिफाई करता है आपकी में अगर कोई भी विशाणू है इंफेक्शन है कोई कुछ भी तरह का इंटर्नल आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो इससे लड़ने में त्रिफला आपकी बहुत ज्यादा मदद करता है क्योंकि यह पूरे इम्म्यून सिस्टम को मजबूत बना देता है यह एक आयरन का श् स्टाइन लाज इंटर्स्टाइन आपका डाइजस्टर सिस्टम जहां जहां से भी यह पास होता है वो सब क्लीन करते हुए जाता है तो बॉड़ी की जो इंटर्नल डिटॉक्सिफिकेशन का काम है वो त्रिफला बहुत अच्छे से करता है तो आप अगर आपको की प्रॉबलम है आपको पेट से जुड़ी कुछ भी तिकत्य है कुछ भी समस्या है जो आपको पेट से जुड़ी हुई है डाइजस्टर सिस्टम से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉबलम है तो आप बेट जिचक त्रिफला ले सके हैं आपको बहुत जादा राहत मिलेगा इसके बलाबा ये त्रिफला मानसिक स्वास को भी सुधारने में देखिए सारी जो बिमारिया है वो पेट से शुरू होती है तो अगर आपका पेट सही होगा तो आपका मानसिक स्वास अपने आप सुधर जाएगा और ये पेट को सुधारने के लिए पेट से जुड़ी हुई समस्याओं को सुधारने के लिए त्रिफला बहुत जादा मददकार है तो इसलिए ये आपके मानसिक स्वास को भी सुधारने में इंडिरेक्ली आपकी मदद करता है वजन को नियंतरन करने में भी त्रिफला मज़रता है पहले बताया जैसे कि इसके सेवन करने से आपका कब्स से आपको कितना भी पुराना कब्स हो दोसो आपको त्रिफला के सेवन करने से आपको कब्सियत में राहात बिल्दी है जिससे कि आपका वजन भी नियंत्रीत रहता है, आपका weight manage हो जाता है ठीसलो का सेवन आप गर्ब हवस्ता के दौरान भी जो pregnant woman हो भी कर सकी है क्योंकि ये पाठचन को सुधानने में मदद करदा है जिससे कि गर्भ के विकाद को भी सहीयो प्रदान करदा है इसके अलावा आंतरीक कोई सुजन हो तो ट्रिफला उसको भी कम करने में मदद करता है और आंतरीक विकारों को दूर करने में आपको साहता करता है लेकिन कुछ चीज है दोस्तों जैसे कि त्रिफला का सेवन आपको कैसे करना चाहिए आपको किस चीज के लिए आप त्रिफला का सेवन कर रहे हैं इसको जड़ा स्टडी करिए और उसके बाद ही आप त्रिफला का सेवन करें त्रिफला ऐसे तो कोई side effect देता नहीं है लेकिन आपको ज़्यादा इस से चाहिए तो इसकी सही मातरा और गुणवर्था के बारे में आपको जानना जरूरी है अगर आप चाहें तो हमें कमेंट करके परिशानी बता सके हैं फेट से जुड़ी और अगर आप चाहें तो इसकी भी जानकारी हम आपको बता सरे हैं आप कमेंट करें आपको जानकारी बिलकुल मिलेगी